एक बार, एक जंगल में एक कौवा रहता था। तब गर्मी का मौसम चल रहा था। एक दिन कौवा को बहुत ज्यादा प्यास लगी थी। वह पानी की तलाश में यहां वहां भागता रहा। लेकिन उसे कहीं भी पानी नहीं मिला। लेकिन कौवे ने हिम्मत नहीं हारी। वह जंगल के उपर से जा रहा था, पानी की तलाश में, जाते जाते उसको एक मटकी दिखी, जो एक पेड के नीचे पड़ी थी, वह उड़कर मटकी के उपर बैठा और जहांक कर देखा, मटकी में पानी बहुत कम था, पानी इतना नीचे था कि उसके लिए अपनी चोज की पत्थर के धेर पर पड़ी, जो एक पेड के नीचे पड़े थे, उसके दिमाग में एक अदभुत विचार आया, कि यदि पत्थर के टुकडों को मटकी में गिराएं, तो पानी के स्तर को उँचा किया जा सकता है, फिर उसने मटकी में एक एक करके पत्थर के टुकडे डा पत्थर डालने शुरू किये और अंत में पानी का स्तर, पत्थर डालने के कारण उचा हो गया, फिर कौवा ने अपनी चोंच की मदद से पानी पिया और खुश होकर वहां से उड़ गया, नैतिक शिक्षा, मुश्किल समय में मेहनत और समझदारी से काम लेना चाहिए